आइए बच्चों, आज हम देखेंगे ki aur ki me antar. ये hindi में लिखा जाने वाला शब्द वर्ण है। इसको एक वेलांटी लगती है, जिसे सीधे हाथ वाली और दाएं हाथ वाली दो तरह की वेलांटी होती है। ये किस तरह इसको हम अपने लिखावट में लिख, लिखते हैं पर हमें प्रॉब्लम आती है, परेशानी होती है कि इसमें अंतर समझ में नहीं आता है। इसका अंतर हम आज जानने वाले हैं। कौन था कि पहली वाली की का और दूसरी वेलांटी वाली की का, इनमें क्या अंतर है, इनको कैसा यूज किया जाता है, कहाँ कहाँ उसको वापरा जाता है, वो हम आज समझने वाले हैं। ये देख सकते हो आप, ये पहली वाली की है और ये दूसरी वाली की, ये दोनों के अंतर हम आपको समझाने वाले हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में आखिरी तक ताकि आपको समझ में आए। और अगर आपने हमारे वीडियो को लाइक या सब्सक्राइब या शेयर नहीं किया होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, ताकि जितने ज़्यादा आप लाइक करेंगे उतना ही हमको हौसला मिलेगा इस तरह के और वीडियो आप तक पहुंचाने के लिए। तो आइए चलते हैं वीडियो की ओर, की की ओर। देखिए, पहला वाला जो की है जो हमको समझना है वो ये है। इसके पहले, इसके बारे में पहले जानेंगे। इसमें इसका प्रयोग दो वाक्यों को जोड़ने के लिए किया जाता है। मतलब दो सेंटेंस जहां आपको ज्वाइन करना है उस वक्त इस वाक्य का उपयोग किया जाता है। तो आइए देखते हैं। जैसा English में एंड यूज करते हैं, marathi में आणि यूज करते हैं, वैसा की का भी यूज किया जाता है दो वाक्य को जोड़ने के लिए। आगे देखते हैं कि इसका प्रयोग एक वाक्य एवं एक उपवाक्य को जोड़ने के लिए किया जाता है। मतलब इसमें क्या समझाया गया है, ये दो वाक्य, मतलब दो वाक्य जिस तरह ज्वाइन करना होता है, एक पहला क्रिया और बाद में होने वाली क्रिया, दोनों को जोड़ने के लिए ये सेंटेंस, मतलब पहले होने वाली क्रिया और बाद में होने वाली, इनको ज्वाइन करने के लिए, प्लस मतलब जिसको कहते हैं इसे ज्वाइन करने के लिए इस वाक्य की का उपयोग किया जाता है। इस की का मतलब दो वाक्यों को जोड़ने के लिए और पहली वाक्य और उपवाक्य, इन दोनों को जोड़ने के लिए भी की का उपयोग किया जाता है। की एक समुच्चय बोधक अव्यय है, मतलब की एक समुच्चय बोधक अव्यय है। वाक्य में इससे पहले क्रिया शब्द आते हैं। अभी इसमें क्रिया शब्द होता है, जो भी क्रिया हो रही है वो शब्द पहला इसी आता है, मतलब की के पहले। समझ लीजिए, ये एक समुच्चय बोधक अव्यय है।
वाक्य में इससे पहले क्रिया शब्द आते हैं, मतलब की के पहले जो भी क्रिया शब्द आता है उसके बाद ये की आता है। ये आपको ये समझना चाहिए कि पहली वेलांटी वाला जो की है वाक्य की पहले शब्द में ही आता है, मतलब क्रिया जब पहले आएंगी तभी वो आता है, उसके बाद ये की शब्द जा उसको जोड़ता है या उसमें लिखा जाता है। वो किस तरह हम देखेंगे। वाक्य, श्याम घर गया ही था कि घर वाले निकल गए। अभी यहाँ पे आप देख सकते हो श्याम कहाँ गया था, घर गया था, है ना। ये एक वाक्य पूरा हो गया। इसको आपको जोड़ना है तो कौन था यूज वापरा हमने यहाँ पे कि घर वाले निकल गए थे, मतलब घर वाले चले गए थे, मतलब घर वाले नहीं थे। इसका मतलब ये एक पहला वाक्य और ये दूसरा, ये दोनों को ज्वाइन करने के लिए या मिलाने के लिए हमको कि ये शब्द है ना वापर में लाना पड़ता है। इसके पहले जो भी क्रिया होती है वो शब्द मतलब गया, बैठा, उठा, खाना खाए, समझ में आया आपको, मतलब चलना फिरना, ये जो क्रिया कर रहे हैं वो क्रिया शब्द ये सब इसमें आते हैं। जब श्याम घर गया मतलब जाने की क्रिया थी, उसके बाद में की शब्द आ रहा है, घर वाले निकल गए थे, ये इस तरह से की ये शब्द इसमें जोड़ा गया है। वो इतना रोया कि, यहाँ पे आप देख सकते हो वो इतना रोया कि, रोने की क्रिया हो रही है यहाँ पे, कि उसकी आंखें सूज गई। क्या हुआ, उसकी आंखें सूज गई, मतलब इतना रो गया कि उसकी आंखें सूज गई। वो इतना रोया कि उसकी आंखें सूज गई। यहाँ पे आंखें सूजने की क्रिया और रोने की क्रिया की वजह बता गई है। आंखें क्यों सूजी है, रोने की वजह से, और, और उसके बाद जो क्रिया किस पे हो रही है, आंखों पे। ये दोनों का संबंध यहाँ पे बताया गया, मतलब ये दोनों संबंध यहाँ पे आप देख सकते हो, इनका संबंध इस की से जोड़ा गया है। मतलब दो वाक्य पे जोड़ने के लिए भी की का उपयोग किया गया है। और इसमें एक चीज हो रही है, पहला वाक्य और दूसरा वाक्य, ये पहला वाक्य और ये दूसरा जो वाक्य है, इनका दोनों का संबंध, ये दोनों का शेष वाक्य और गौण वाक्य जिसे कहा जाता है, दोनों का संबंध यहाँ पे बताया गया है। पुलिस को विश्वास हो गया कि बदमाश ने किसी बच्चे को पकड़ा है। यहाँ पे देखो किसको विश्वास हो गया, पुलिस को, काय का, कि बदमाश ने किसी बच्चे को पकड़ा गया। बदमाश ने किसी बच्चे को पकड़ा, ये एक वाक्य हुआ यहाँ पे, और पुलिस ने विश्वास हो गया, ये दोनों वाक्य को जोड़ने के लिए ये की का उपयोग किया जाता है, पहले वाले वेलांटी का। ये इस तरह से आप यहाँ पे समझ सकते हो। जो पहली वेलांटी है जिसे दाएं हाथ जो अपना होता है उसकी तरफ से देख सकते हो, ये लेफ्ट साइड उसको पहली वाली वेलांटी कहते हैं और दूसरी वाली वाली आंटी आप आगे इसकी बात देखेंगे। सरफराज ने कहा कि, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या कहा, कहने की क्रिया हो रही है, निसार अच्छा लड़का है, निसार अच्छा लड़का है। ये दोनों वर्ड यहाँ पे हम देख सकते हैं। ये दो वाक्य को ज्वाइन करने के लिए की का उपयोग किया गया। क्या बात हो गई कि तुम सुबह सुबह चले गए, यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ये जाने की क्रिया और कब गया वो सवेरे सवेरे, ये दोनों को जोड़ जोड़ने के लिए ये की शब्द यहाँ पे यूज किया गया है, मतलब वापरा गया है। तो आपको समझ में आया होगा। फिर से समझिए कि ये जो पहली वाली वेलांटी का की है, ये जो है ये कहाँ यूज किया जाता है, इसका प्रयोग दो वाक्यों को जोड़ने के लिए किया जाता है। मतलब दो वाक्य होते हैं उनको जोड़ने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसका प्रयोग एक एवं शेष वाक्य जोड़ने के लिए भी किया जाता है। मतलब दो अलग अलग वाक्य और एक दो ज्वाइंट वाक्य जो, जो एक पे एक आ, मतलब एक पे एक ज्वाइंट, मतलब समझ में आता है कि वो पहला वाक्य और दूसरा वाक्य जब कंप्लीट होगा तो ही क्रिया समझ में आएंगी। ऐसे वाक्य को जोड़ने के लिए भी ये आ, की का प्रयोग किया जाता है। मतलब जिसका उदाहरण हमने समझाया कि उसकी आंखें सूज गई, कब सूची, जब वो रोया था। ये दोनों का जब संबंध कैसे दर्शाया गया है, ये की से दर्शाया गया। ये दोनों क्रिया क्यों हुई है, ये यहाँ पे दर्शाया गया कि क्यों आंखें सूजी, इसका कारण ये बताया गया है। मतलब कारण दर्शाने के लिए भी की का उपयोग किया जाता है। ये एक समुच्चय बोधक अव्यय है, वाक्य में इससे पहले क्रिया शब्द आते हैं, ये भी समझ लीजिए, क्रिया शब्द की के पहले आते हैं, ये आपको ध्यान में रखना है। की के पहले हमेशा क्रिया शब्द आते हैं। जो पहले वाली आंटी वेलांटी होती है उसके पहले जब भी लिखेंगे तो क्रिया कुछ ना कुछ होना चाहिए पहले वाक्य में या उसके पहले जो शब्द आ रहे हैं उसमें। आइए, ये रोने की क्रिया, गया है ना, विश्वास हो गया, कहा, ये सब क्रिया है। क्या बात हो गई, ये भी है, आप समझ सकते हो। आइए आगे देखते हैं। अभी हम नेक्स्ट पार्ट में आएंगे आगे के। अभी इसमें और एक समझ में लेना चाहिए आपको, की का प्रयोग या अथवा, देखिए ये भी है अथवा एवं प्रश्न पूछने के लिए किया जाता है। समझ में आया की का उपयोग कब किया जाता है? प्रश्न तैयार करते हो अब हमेशा उस प्रश्न को समझाने के लिए भी की का उपयोग किया जाता है। जैसे वाक्य देखेंगे आप, तुम चाय लोगे या, यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे या भी हमने यूज किया है, इसको कट कर देंगे, उसकी जगह की शब्द हमने वापरा, यहाँ पे वर्ड्स यूज शब्द किया वर्ण का पहली वेलांटी वाला, की कॉफी, ये क्वेश्चन आपने पूछा है यहाँ पे, समझ में आया? मतलब आपने उनको पूछा तुम चाय लोगे की कॉफी, या के बदले आप की शब्द यहाँ पे यूज कर सकते हैं, वापर सकते हो। तुम चलोगे या, ये हम कट कर देंगे यहाँ से, कि यही रुकोगे। यहाँ पे हमने क्वेश्चन पूछा, समझ में आया आपको? ये तुम चलोगे, चलने की क्रिया की रुकोगे, ये दोनों क्रिया समझाने के लिए की का हमने यहाँ पे वापर किया है। आगे चलते हैं, चलेंगे कि नहीं, यहाँ पे भी की शब्द है, समझ में आ रहा है? चलेंगे भी क्रिया हो रही है कि नहीं, क्वेश्चन पूछा जा रहा है। ये क्वेश्चन पूछने के लिए भी हम की का उपयोग करते हैं। मतलब जो की है पहली वाला वाला, इस तरह से उसका वापर किया जाता है, आपको समझना है। मतलब वाक्य जोड़ने के लिए, और उसके बाद क्रिया के पहले आता है, और दो शेष वाक्य जो एक पे एक डिपेंड होते हैं उनको जोड़ने के लिए भी की का उपयोग किया जाता है। ये होगा पहली वाली की, पहली वाली रियलिटी। अभी हम देखेंगे दूसरी वाली जो की है उसका उपयोग कहाँ किया जाता है, इसके बारे में जानेंगे। अभी आप देख सकते हो ये की जो दूसरा वाला है उसको करना क्रिया का भूतकाल रूप है। ये करना क्रिया का भूतकाल रूप है, मतलब कि क्रिया है हो गई पर कब हुई है, भूतकाल में ही क्रिया हो चुकी है, ये यहाँ पे समझाया जाता है। मतलब जो पास्ट टेंस है, जैसा आप कैसे भूतकाल और वर्तमान काल ये दो टेंस है, उसी तरह से भूतकाल की जो क्रिया दर्शाने के लिए यहाँ पे ये की का उपयोग किया जाता है। समझ में आ रहा है आपको? ये आप समझ लीजिए। ये चीज आपको जब समझ में आएगी तभी की का उपयोग सही तरीके से आप कर पाओगे। मतलब जो वर्ड्स होते हैं की का संबंध कब दर्शाया जाता है, तो ये क्रिया हो चुकी है ये समझाने के लिए। जैसे आइए भूतकाली रूप, कारण का ये करना का भूतकाली रूप है की, है ना, इसका जो रूप है वो की है, ये आप समझ लीजिए। ओके, आगे चलते हैं। वाक्य जैसा आप देखेंगे, तुमने राम से लड़ाई की, या तुमने, यहाँ पे आप देख सकते हो तुमने राम से लड़ाई की, यहाँ पे की हमने, मतलब करना का भूतकाली रूप है ये। क्या है ये? भूतकाल। समझ में आ रहा है आपको? ये आप समझ लीजिए। तुमने उससे बात क्यों नहीं की, आप समझ सकते हो आप में, तुमने उससे बात क्यों नहीं की, यहाँ पे भी की हमने यूज किया, मतलब ये हो चुका है। आप उसको सवाल पूछ रहे हो कि आपने बात क्यों नहीं की, है ना। अयान ने कल ही खेत में बुआई की, मतलब खेत में जो बीज उसने बुआए मतलब बीज लगाए या जमीन में डाले, ये कल ही डाले, कल डाले, कल, ये यहाँ पे भूतकाल रूप बताया गया है। इस तरह से आपको ये समझने में आसानी होनी चाहिए कि की कब यूज किया जाता है, जब क्रिया हो चुकी है, करना का, करना का जो ये दूसरा रूप है, इसलिए की कहा जाता है। इसलिए समझ में लीजिए, करना का ही दूसरा रूप, ये पहली दूसरी वैरायटी की मतलब क्रिया हो चुकी है, ये खत्म। आपको बताना है भूतकाल में जब वर्ड आप यूज करते हो, जब ये की का उपयोग प्रयोग आप करते हो। इसी तरह से इसका पार्ट टू भी हम बनाएंगे। इसका का, की, के, ये तीन शब्द का, की, के, ये कब वापरे जाते हैं, कब समझाए जाते हैं, आपको हम समझाएंगे। और आप इसके लिए पार्ट टू के लिए बने रहिए हमारे साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।